नासा के वैग्यानिकों को मिले पैरलल यूनिवर्स के सबूत यहां पर उल्टा चलता है समय दुनिया भर में वैग्यानिक नई नई तरह की खोज और सोध करने में लगे रहते हैं जिन से कई चौकाने वाले सोध भी होते हैं अब नासा के वैग्यानिकों ने ऐसी ही बड़ी खोच किये नासा के वैग्यानिकों ने दावा किया है कि उन्हें पैरलर यूनिवर्स होने के सबूत मिले हैं यहां भौतिकी के नियम भी उल्टे हैं इसका मतलब यह है कि समय आगे चलने के बज़ाए पीछे चलता है दसकों में ऐसी संभावना को लेकर बहस चल रही थी अंटार्गिटिका की घटना से मिले सबूत ऐसा माना जाता है कि साल 1952 के बाद से ही ऐसी संभावनाय जताए गई कि हम मल्टी वर्स में रहते हैं इस बात को साबित करने के लिए कभी सबूत नहीं मिल सके वैग्यानिको को अंटार्गिटिका में हुई एक घटना से इससे जुड़े सबूत मिले हैं अनुमान के अनुसार इस घटना से ये साबित हो सकता है कि हमारे आसपास एक दूसरा समानतर ब्रह्मांड है कॉस्मिक रे डिटेक्शन एक्सपेरिमेंट में ऐसे कड मिले हैं ज एक बड़े से गुर्बारे पर इलेक्ट्रोनिक एंटीना को अंटार्गिटिका में सूखी और ठंडी हवा के बीच उचाई पर टिकाया इस स्थान को इसलिए चुना गया क्योंकि ना तो यहां वायू प्रदूर्शन है और ना ही किसी प्रकार की धन्य से अवरोध उत्प प्रदृर्शन हवा के जड़िये अंतिरिक से धर्टि पर आते हैं हाई इनरजी का कणेवल अनतिरिक से नीचे आने पर पता लगाया सकता है लेकिन इस सोद में वैग्यानिकों ने उन सभी कड़ों के बारे में पता लगाया जो धर्टि के ऊपर की और उठते हैं यानि क्या दो ब्रमान बने थे बिग बैंक के समय दो ब्रमान बने थे इन में से एक वो है जहां हम रहते हैं और दूसरा वो जो वक्त के साथ पीछे चल रहा है इससे पहले इस तरह की चीजें हमें किवल फिल्मों और टीवी सोज में देखने को ही मिलती थी लेकिन अब एक नई ख मुदा चलता है कि ऐसी दुनिया भी हो सकती है